हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब आप लोगों का मेरे यूटुब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो दोस्तो आज जिस पौधे के बारे में हम बात करने वाले हैं उसको देखकर आप तो जान ही गये होंगे कि हम किस पौधे की बात करने वाले हैं भारत में ऐसा कोई तुल्सी नाम इसलिए प्ड़ा ये एक ऐसी और राता है Maintenant is a और पूजनिया जिसके बारे में रहां पूरी जानकारी देंगे ये जो पूधा है इसका नाम है तुलसी तुलसी इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि ये एक ऐसी ओशधी है जिसकी तुलना हम किसी भी पौधे से नहीं कर सकते ना ही किसी भी ओशधी से कर सकते हैं ये बहुत जादा ही अनमोल ओशधी है दोस्तों अगर ये पौधा आपके घर में है तो आपकी आधे से ज्यादा बीमारिया तो यूँ ही खतम हो जाएगी अगर आप इसका नित्य प्रती दिन दो पत्ता भी खाते हैं तो आपकी आधे से ज्यादा बीमारिया ऐसे ही खतम हो जाएगी दोस्तों ये जो पौधा आप देख रहे हैं इसे रामा तुलसी कहते हैं इसकी पत्तिया जो होती है वो हरी होती है आप देख सकते हैं कि किस प्रकार ये पौधा पूरा हरा है और इसकी पत्तिया जो है वो हरी है इसे लिए इसे रामा तुलसी कहते हैं दोस्तो अब जिस तुलसी के पौधे को आप देख रहे हैं इसका जो रंग है ये बैगनी रंग है और इसकी जो तना है वो भी बैगनी कलर का है इसे कृष्ण तुलसी कहा जाता है और ये बहुत जादा आयुर्वेदिक है और इसके जो गुण है वो रामा तुलसी से भी तो भी खासी है तो इसकी 8-10 पत्तियों को अद्रक कालिमिज और सहत के साथ पीस कर थोड़े थोड़े देर में इसे चखने से खासी में बहुत ज़्यादा राहत मिलती है और यदि शरीर के अंदर गर्मी बनी रहती है और बुखार जैसी इस्थिती रहती है तो इसके पत्तो को पानी में उबाल कर पीने से ये बुखार को जड़ सहीत खतम कर देता है और जिससे की आगे चलकर आपको टाइफाइट की भी समस्या नहीं होगी तो दोस्तों अगर किसी को भी बुखार होता है अंदर हलका हलका बुखार लगता है तो इसकी पत्तियों को पानी के साथ उबाले और जब पानी आधा रह जाए तब उसका सेवन करें तो ये बुखार को जड़ सहीत खतम कर देगा दोस्तों अगर इसकी पत्तियों को पीस कर चहरे पर लेप करते हैं तो इससे जो भी दाग धबे हैं चहरे के और जो भी कील मुहासों की समस्या है वो भी जड़ से खतम हो जाएगी और इसे रोजाना आप चहरे पर हलका सा पीस कर लगाएं और आप खुद ही देखेंगे कि आपको कितना ज़्यादा फायदा मिला है और कितना ज़्यादा आपके चहरे पर निखार आ गया है तो चहरे की निखार के लिए भी इसका उप्योग किया जा सकता है यदि किसी भी व्यक्ति को अस्थमा की समस्या है या सांस लेने में दिक्कत आती है तो भी इस पौधे के चमतकारिक प्रयोग देखे गए हैं और अगर इसकी पत्तियों को रोजाना सेवन किया जाए तो जो भी अस्थमा की प्रॉबलम है सांस लेने में दिक्कत होती है उस भी बच्चे को बार-बार टॉंसिल्स हो जाते हैं, उनके लिए भी ये बहुत राहत देने वाला पौधा है दोस्तों ये मेरा चैनल नया है और इस चैनल में मैं आप लोगों को जो भी हमारी प्रकृती में जड़ी बूटिया है उनके बारे में मैं जानकारी दूँँगी जो कि आपके स्वास्थ के लिए बहुत ज़्यादा काम आएंगी तो कृप्या करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथी बेल आइकान दबा ले वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें ताकि मैं और भी ज़्यादा अपने चैनल को इंप्रूव कर सकूँ दोस्तो जिस किसी को भी कमजोरी की समस्या है दिन भर ठकान बनी रहती है तो इसके बीजो का जो प्रयोग है पानी के साथ में इसके बीजो को खाने से आपकी जो भी कमजोरी की समस्या है वो पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगी आपको जो ठकान लगना है वो भी समाप्त हो जाएगा ये वीर्य वर्धक भी इसे कहा जाता है तो दोस्तों आप अपने घर में तुलसी अगर नहीं हैं तो जरूर लगाएं और इसका प्रयोग करके देखे आपको जरूर फायदा मिलेगा